Hello, creative actors. This side Amit Singh. I'm an actor, filmmaker. This is presented by Lemon Chillies Films under support CIMSMEs. आज मैं आप सभी लोगों से जो भी क्वेश्चन पूछे थे, यानी कि आपके जो भी प्रॉब्लम्स हैं जो आपके दिलों में घूमती रहती, दिमाग में घूमती रहती है कि आखिरकार क्या करना चाहिए, कैसे करना चाहिए, तो मैंने कहा था कि आप अपने प्रश्न जो है मुझे यहाँ कमेंट के माध्यम से मुझसे पूछ सकते हैं। तो उसमें से कुछ लोगों के कमेंट्स आए हैं, उस पर मैं वीडियो बनाना शुरू कर चुका हूँ। तो पहला जो कमेंट मैं पढ़ने जा रहा हूँ वो है ऋतिक शुक्ला, आर्टिस्ट ऋतिक शुक्ला का। उन्होंने काफ़ी बड़ा लंबा चौड़ा लिखकर भेजा है। मुझे लगता है पूरी की पूरी जो इम्पोर्टेंट प्रॉब्लम है वो उन्होंने यहाँ डिस्कस कर दी है कि स्टार्टिंग तो हर कोई करना चाहता है, बॉलीवुड में आने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती है। जाते हैं मुंबई तो वहाँ पर माँ बाप से लड़ने के बाद पहुँच तो जाते हैं, लेकिन सही लोग नहीं मिलते, सब फेक मिलते हैं जो कि रजिस्ट्रेशन, आर्टिस्ट कार्ड, इन सब चीज़ों के नाम पर आपसे पैसा ठग लेते हैं। और उसके बाद फिर आप वापस क्या करें क्या नहीं करें ये समझ में नहीं आता। फिर उसके बाद जो है स्ट्रगल फिर भी लगा रहता है। फिर एक बार मान लो काम मिल गया, फिर दोबारा से ऐसे ही करना पड़ता है। आपका सवाल बिल्कुल जायज़ है, बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। आपने जो भी बातें पूछी हैं ये बिल्कुल सही हैं, सत्य हैं। आज के समय में देखिए जिस हिसाब से बॉलीवुड की जितनी भी ज़्यादा तरक्की होती जा रही है, मान लीजिए ऑनलाइन हो चाहे वो ऑफलाइन हो चाहे वो किसी भी तरीके से हो, बात को बिल्कुल ध्यान से समझना और सुनना। स्ट्रगल क्या है? बॉलीवुड में Actor banne ke liye स्ट्रगल आखिरकार है क्या? पॉलिटिक्स नाम की एक चीज़ होती है जो हर जगह पर हमें झेलनी होती है। यहाँ पर भी एक पॉलिटिक्स है, इस बॉलीवुड में भी एक पॉलिटिक्स है जो कि इंटरनल पॉलिटिक्स आप कह सकते हो कि जो लोग पहले से, मान लीजिए आप अगर किसी कास्टिंग डायरेक्टर बन जाते हो कहीं पर भी किसी प्रोडक्शन हाउस में, उसके बाद आप अपने जान पहचान वाले लोगों को काम देते हो, ना कि आप अपने किसी और लोगों को। वो अलग बात है कि आपको ऊपर से प्रेशर होगा कि अरे नहीं अच्छा Actor लाओ, अच्छा Actor लाओ, तो वो अलग बात है कि आप अच्छे Actor ढूंढने की कोशिश करना शुरू कर दोगे। अब बात करते हैं दूसरी तरफ, यानी कि जो फेक लोग हैं वो लोग पूरी जानकारी ले चुके होते हैं, यानी कि कैसे लोगों को फंसाया जाना चाहिए, किस तरह से ये जेन्युइन कास्टिंग डायरेक्टर्स होते हैं वो किस तरह से ऑडिशंस लेते हैं, उनको सारा प्रोसेस पता होता है, राइट। और ये प्रोसेस का वो फ़ायदा उठाते हैं। वो फ़ायदा कैसे उठाते हैं? रजिस्ट्रेशन फीस, आर्टिस्ट कार्ड, और फिर आपसे कहते हैं कि आपको ट्रेनिंग लेनी होगी, प्लस वगैरह वगैरह, ये सारी की सारी बातें। लेकिन एक जेन्युइन आर्टिस्ट जो कास्टिंग डायरेक्टर होता है वो आपसे कभी भी रजिस्ट्रेशन फीस या फिर आर्टिस्ट कार्ड की डिमांड तो नहीं करेगा। अब जेन्युइन और फेक कास्टिंग डायरेक्टर को पहचानना कैसे होगा? यार देखो, सब इंसान हैं, मैं भी एक इंसान हूँ, आप भी एक इंसान हो।
सब खाना ही खाते हैं, ठीक है। तो पहचानने के लिए किसी के ना माथे पर लिखा हुआ है, हैं, जैसे कि एक पिक्चर थी ना, उसमें लिख देते हैं मेरा बाप चोर है, तो ऐसा तो किसी के हाथ में लिखा नहीं होगा ना कि तू वो है कास्टिंग डायरेक्टर फेक है या नहीं है। तो ये जो है ये हमारा सिक्स सेंस है कि हम किससे बात कर रहे हैं, ये हमें खुद आभास हो जाना चाहिए कि आखिरकार वो सामने वाला बंदा सही है या गलत है, राइट। और फिर उसके बाद जो है हमें आ, उन लोगों से बिल्कुल हटके रहना है जो नेगेटिव बातें आपसे कर रहे हैं, you know. लेकिन यहाँ स्ट्रगल है, बिल्कुल है, नो डाउट। आपने जो बातें लिखी हैं कि रियल प्रोडक्शन हाउसेज नहीं मिलते हैं, उनको ढूंढना पड़ता है, फिर उसके बाद जाते हैं तो वहाँ पर हम ऑडिशन देने के बाद वापस आ जाते हैं, फिर उसके बाद हमें जवाब नहीं मिलता है। तो ये तो देखो रहेगा, वो आपके ऊपर आपके अंदर का टैलेंट भी उस पर निर्भर करता है कि आप कितना अच्छा Acting करके आए थे वहाँ पर उस वक्त, आपने क्या ऑडिशन में दिया, आपने किस तरह से वहाँ प्रेजेंट किया। तभी तो कहा जाता है कि आप बार बार ऑडिशंस दीजिए, बार बार ऑडिशन देने की प्रैक्टिस कीजिए। This is called ना प्रोसेस, यही तो प्रोसेस है। और अगर आप इन प्रोसेस को देखकर डर जाते हैं तो फिर कैसे काम करोगे, मुझे बताइए। This is the process यार, यही तो प्रोसेस है। इसी को तो Actor बनने का प्रोसेस से आप, अगर आप Actor बनना चाहते हो तो यही प्रोसेस से होकर आपको गुजरना होगा। कोई भी माई का लाल यहाँ इस प्रोसेस को बिना छुए टच करे नहीं निकल सकता। हाँ, ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो डायरेक्ट काम मिल जाता है उनको। कभी-कभी ऐसा भी होता है, वो कैसे मिलता है, मान लीजिए कि एक फला फला कास्टिंग निकली, फला फला कास्टिंग बहुत अच्छी है, फला फला बंदे ने उसने अप्लाई कर दिया, फला फला बंदे का ऑडिशन फाइनल हो गया। अब फला फला बंदे की आ गई मौज, अचानक उसका जैसे ही वो कास्टिंग में फाइनल हुआ उसको एकदम अचानक बूम मिल गया, उसकी जो कैरेक्टर ऑटोमेटिकली निकल के बाहर आ गया, यानी कि वो हिट हो गया, ये कह सकते हो आप, हिट हो गया वो एक तरीके से। और उसके बाद उसके पास तमाम ऑफर्स खुद आने लग गए। हुँ? देखो, जो दिखता है वही बिकता है, ये बात भी आप याद रखना। जब तक आप इन बातों को समझेंगे नहीं ना गहराई से, तब तक कंफ्यूजन रहेगा ही रहेगा। आसान नहीं है, थोड़ा टफ है। जिस दिन समझ में आ जाएगा उस दिन आपको ये पूरा प्रोसेस भी समझ में आ जाएगा। देखो, जितनी ज़्यादा आपको पता है कि इस लाइन में वो है ना शोहरत, इज्जत, पैसा पैसा है, उतना ही ज़्यादा यहाँ पे स्ट्रगल भी है, ठीक है। तो आपको ये भी समझना होगा कि आखिरकार मैं अगर स्ट्रगल करने आया हूँ तो मुझे डरना नहीं है, मुझे इन छोटे छोटे हर्डल्स को लेकर बैठना नहीं है, मुझे इनसे फाइट करनी है, मुझे इनसे लड़ना है, मुझे इनसे सीखना है। और जिस दिन आप सीख जाओगे ना, उस दिन आप खुद ही कहोगे अरे अमित सर आपने सही बात कही थी यार, इसमें कोई भी इंसान इस, इसको बिना छुए निकल ही नहीं सकता।
तब आप रियलाइज़ करोगे इस बात को। आपकी बातें बिल्कुल सही हैं, घर वाले आपको सपोर्ट नहीं करेंगे, आपसे कहेंगे कि नहीं क्या कर रहा है, पागल हो गया है, ये हो गया है, वो हो गया है, <laughs> I S B S की तैयारी करता है, डॉक्टर बनता। <laughs> ये आपके साथ नहीं, मेरे साथ, हर किसी के साथ होता है। This is a process और uh, ये प्रोसेस का एक हिस्सा है, इसको समझना बहुत ज़रूरी है। जिस दिन आप समझ जाओगे उस दिन आपको रियलाइज़ होगा कि यार मैं क्या कहना चाहता हूँ। और देखिए, थिएटर आप ज्वाइन करें या नहीं करें, या फिर वो पैसे लेते हैं या नहीं लेते हैं, ये भी एक अलग मुद्दा है। ये भी आजकल देखिए थिएटर वाले जो मेहनत तो करते ही हैं, तो पैसा लेना उनका जायज़ है। Acting क्लासेस वाले भी आपसे पैसा लेंगे क्योंकि वो भी जायज़ है, वो भी अपनी अलग से क्लासेस खोल कर बैठे हुए हैं, वो सिखाने के लिए बैठे हैं आपको, तो वो भी आपसे पैसा लेंगे। गलत अपनी जगह पर कोई भी नहीं है। गलत हैं तो सिर्फ और सिर्फ फेक कास्टिंग डायरेक्टर्स जो फेक होते हैं, जो आपको रजिस्ट्रेशन फ़ीस, ऑडिशन फ़ीस और आर्टिस्ट कार्ड के नाम पर धोखा देते हैं। बस इन लोगों से बचकर रहिए और बाकी सब कुछ एक हिस्सा है, Actor banne ka एक हिस्सा है, राइट। तो टेंशन लेने की बात नहीं है आपको। अब आपने लिखा है अकेले कैसे आगे बढ़ाए बढ़ें, ये भी बता दीजिए। अकेले आपको खुद ही बढ़ना है यार, कोई आपसे ये नहीं कहेगा कि आओ यार ऋतिक आओ मैं तुम्हें लेकर चलता हूं, अब मेरे साथ चलो। हैं, एकला चलो रे, एकला चलो रे, एकला चलो मतलब अकेले चलो। ये अकेला चलने वाला रास्ता है आपके ना, आपने जो चुना है वो रास्ता ही आपने ऐसा चुना है। अगर आपको अकेले चलना है तो आपको इस राह पे खुद ही अपनी मंजिल तैयार करनी होगी। छोटी छोटी मंजिल तैयार कीजिए, छोटे छोटे एम बड़ा रखिए, मंजिलें छोटी छोटी रखिए। यानी यहाँ से लेके पहले मैं यहाँ तक जाऊँगा, उसके बाद यहाँ पर काम मिलेगा, फिर यहाँ से यहाँ तक जाऊँगा, यहाँ पर ये काम हो जाएगा, फिर यहाँ पर ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। It's a very important to be understand. अगर आप ये सब चीज़ें करना सीख गए एक बार, फिर आपको कोई नहीं रोक सकता। ये बात यकीन मानकर चलिए, क्योंकि इस बॉलीवुड लाइन में हर एक बच्चा जो है आज के समय में Actor बनना चाहता है, हर एक बंदा मॉडल बनना चाहता है, हर एक बंदा कैमरे के सामने लाइमलाइट में आना चाहता है। वेब सीरीज़ बन रही है, तमाम वेब सीरीज़ बन रही हैं। अब काम कैसे मिलेगा, कहाँ आप अप्रोच कर रहे हो, ये भी एक इंपॉर्टेंट मुद्दा है। आप सही लोगों से मिल रहे हो या नहीं मिल रहे हो, ये भी एक इंपॉर्टेंट मुद्दा है। आपको भी सही लोगों को ढूंढना होगा, ये आपकी जिम्मेदारी है। अब आप सिक्स सेंस किस तरह से लगा रहे हो, आपको कौन लोग मिल रहे हैं, ये <laughs> आपकी किस्मत भी हो सकती है। आप सही लोगों को ढूंढिए, अच्छे लोगों को ढूंढिए, अच्छे लोगों को पकड़ने की कोशिश कीजिए। हुँ? बाकी हमारी वेबसाइट है Bollywood ka halla dot com, online audition भेजते रहिए। कब सफलता मिलेगी कब नहीं मिलेगी ये ना मैं कह सकता हूँ, ना कोई और कह सकता है, ना कोई आपके अंदर का इंसान हो ना वो भी नहीं कह सकता। बस आपको एक इंट्यूशंस आ सकती हैं कि यार मैं बन सकता हूँ, अब मेरा रास्ता बिल्कुल सही हो गया। वो इंट्यूशंस जिस दिन आपको आना शुरू हो जाएंगी ना, उस दिन आप समझ जाना कि आपका कुछ रास्ता जो बनता जा रहा है, इख्तियार होता जा रहा है। बस वो समझना बहुत ज़रूरी है। और जितना आप ये चीज़ें समझ जाओगे उस दिन आपके अंदर बहुत सारी चीज़ें जो है क्लियर हो जाएंगी। बस समझ रहे ना आप मेरी बात को?
प्लीज़ ट्राई टू अंडरस्टैंड, आपका जो भी सवाल है ये गलत नहीं है और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे जिसका मैंने थोड़ा लंबी वीडियो में जवाब देने की सोची। मैंने सोचा चलो आपको मैं बताता हूँ। बस फेक लोगों से बचकर रहे, पहचानने की कोशिश करें। ये आपका सिक्स सेंस, आपका ह्यूमर जो होता है वो आपको बताएगा, कोई नहीं बता सकता। ठीक है, ऑल राइट। मुझे उम्मीद है कि आपको सवालों के जवाब मिल गए होंगे और जो लोग भी देख रहे हैं इस वीडियो को वो ये बात समझ कर चलें कि एक्टर बनना है तो प्रोसेस से होकर ही गुजरना होगा, पूरा प्रोसेस आपको फॉलो करना होगा। ऑलराइट, डरना नहीं है, लड़ते जाना है, मुश्किलों से जीतना है और जितने भी हर्डल्स आपके सामने आएंगे उनको पार करते जाना है। ऑलराइट, अभी के लिए मैं विदा चाहूँगा। आने वाली नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ हाजिर हो जाऊँगा आप लोगों के लिए। जय हिंद, जय भारत, जय हो दोस्तों।